सो हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. So दोस्तों एंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूं दोस्तों कि आप यदि April महीने में अपने रुपये के इन्वेस्ट करना चाहते हैं axis bank में और इन्वेस्ट करके एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल करना चाहते हैं, फिर आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा कि April महीने में आपको कौन सा एफडी प्लान में अपने रुपये के इन्वेस्ट करना है जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों एंड साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि axis bank में एफडी को लेकर के कोई रिवाइज किया या नहीं किया। दोस्तों April महीने में सारा कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। सो दोस्तों आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। दोस्तों आप यदि इस वीडियो को फुल वॉच कर लेते हैं तो फिर आपको पता चल जाएगा कि कितना परसेंट आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा एंड आपको कैलकुलेशन कैसे करना है, सारा कुछ आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा। तो इसीलिए दोस्तों बार बार आप लोग को बोल रहा हूं कि आप लोग इस वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, नहीं तो दोस्तों आप लोग क्या करते हैं, आप लोग आधा वीडियो देख करके छोड़ देते हैं, उसके बाद बाद में आप लोग मैसेज करते हैं कि सर इसका कैलकुलेशन कैसे किया, हमको नहीं समझ में आ रहा, इसका कैलकुलेशन फिर से बताइए। तो इसीलिए आप लोग को बार बार बोलता हूँ कि आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखा कीजिए। आप लोग यदि वीडियो को लास्ट तक देख, देखिएगा तो फिर आपको पता चलेगा कि आखिर एफडी का जो कैलकुलेशन होता है वो, वो किस प्रकार का कैलकुलेशन किया जाता है। दोस्तों सारा कुछ आज की इस वीडियो में आप लोग को कंप्लीट बताने वाला हूँ। सो आपको करना है क्या, आपको इस वीडियो को फुल वॉच करना है। एंड दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोग से एक ही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें। दोस्तों आइए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे axis bank का ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया हूँ। सो दोस्तों एंड आपको, आपको करना है क्या है, आपको क्लिक करना है डोमेस्टिक fixed deposit में। दोस्तों आप यदि डोमेस्टिक fixed deposit में क्लिक करेंगे तो फिर यहाँ से आपका एक पीडीएफ डाउनलोड होगा, जो कि मेरा डाउनलोड ऑलरेडी हो चुका है। तो उस प्रकार का आपका एक पीडीएफ डाउनलोड होगा और उसमें आपका एफडी का टेबल ओपन हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे मैं एफडी का टेबल ओपन करके आप लोग को दिखा देता हूँ। सो दोस्तों एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे एफडी का टेबल ओपन हो गया। दोस्तों आप, आप यदि डोमेस्टिक fixed deposit में क्लिक कीजिएगा तो फिर आपका पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा और पीडीएफ डाउनलोड होने के बाद दोस्तों आपका कुछ इस प्रकार का पीडीएफ ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों एंड आप देख सकते हैं आप यदि सात दिन से चौदह दिन तक fixed deposit कराते हैं या फिर पंद्रह दिन से उनतीस दिन का fixed deposit कराते हैं axis bank में, तो जनरल पब्लिक को मिलेगा three point zero zero percent and senior citizen को मिलेगा थ्री पॉइंट फिफ्टी परसेंट। दोस्तों एंड उसका नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप मान लीजिए छियालीस दिन से लेकर के साठ दिन का fixed deposit कराते हैं तो फिर जनरल पब्लिक को मिलेगा four point twenty five percent rate of interest and senior citizen को मिलेगा four point seventy five percent. So दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, मान लीजिए आप यदि तीन महीना पच्चीस दिन से लेकर के चार महीना का fixed deposit कराते हैं या फिर चार महीना से लेकर के पाँच महीना तक fixed deposit कराते हैं या फिर फिर पाँच महीना से लेकर के छः महीना तक आप यदि fixed deposit कराते हैं axis bank में, तो axis bank की तरफ से जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा दोस्तों जनरल पब्लिक को वो मिलेगा four point seventy five percent and senior citizen को मिलेगा five point twenty five percent. So दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, मान लीजिए आप यदि सात महीना से आठ महीना का fixed deposit कराते हैं या फिर आप यदि नौ महीना से या फिर आप यदि आठ महीना से नौ महीना का fixed deposit कराते हैं तो फिर जनरल पब्लिक को जो रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा वो मिलेगा five point seventy five percent and senior citizen को मिलेगा six point twenty five percent. So दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप यदि दस महीना से लेकर के ग्यारह महीना का fixed deposit कराते हैं या फिर आप यदि ग्यारह महीना से लेकर के ग्यारह महीना चौबीस दिन का fixed deposit कराते हैं या फिर आप ग्यारह महीना पच्चीस दिन से लेकर के आप यदि एक साल का fixed deposit कराते हैं axis bank में तो six point zero percent rate of interest general public को मिलेगा and six point fifty percent rate of interest senior citizen को मिलेगा। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, मान लीजिए आप यदि सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप यदि तेरह महीना से लेकर के चौदह महीना का fixed deposit कराते हैं या फिर आप चौदह महीना से लेकर के पंद्रह महीना का fixed deposit कराते हैं तो फिर six point seventy percent rate of interest general public को मिलेगा and seven point twenty percent rate of interest senior citizen को मिलेगा। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों, आप यदि axis bank का जो स्पेशल एफडी प्लान है उस एफडी प्लान में यदि आप अपने रुपये के इन्वेस्ट कराते हैं तो फिर आपको इन्वेस्ट करना है सत्रह महीना से लेकर के अठारह महीना तक। दोस्तों आप यदि सत्रह महीना से लेकर के अठारह महीना का fixed deposit कराते हैं तो फिर जनरल पब्लिक को मिलेगा seven point twenty percent rate of interest और सीनियर सिटीजन को मिलेगा seven point eighty five percent. दोस्तों देख सकते हैं जो कि बहुत ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट है। सो दोस्तों एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैं बात करता हूँ, आप यदि पाँच साल से लेकर के दस साल का fixed deposit कराते हैं axis bank में तो seven point zero zero percent rate of interest general public को मिलेगा और seven point seventy five percent senior citizen को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड आप यदि axis bank में अपने रुपये के इन्वेस्ट करना चाहते हैं और इन्वेस्ट करके एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे मैं सजेस्ट करूँगा कि आप जो कि सत्रह महीना से जो अठारह महीना का एफडी प्लान है उस एफडी प्लान में आप अपने रुपये के इन्वेस्ट कीजिए, जिससे आपको एक अच्छा खासा रेट ऑफ इंटरेस्ट हासिल होगा। सो दोस्तों एंड आप देख सकते हैं आप यदि सत्रह महीना से लेकर के अठारह महीना का fixed deposit कराते हैं तो फिर seven point twenty percent rate of interest general public को मिलेगा and seven point eighty five percent rate of interest senior citizen को मिलेगा। आप लोग सो दोस्तों एंड अब यहाँ पे मैं आप लोग को एफडी का जो कैलकुलेटर है उसे मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ। मान लीजिए आप यदि सत्रह महीना से लेकर के अठारह महीना का fixed deposit कराते हैं तो फिर seven point twenty percent and seven point eighty five percent के हिसाब से आपको कितना परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे मैं एफडी का कैलकुलेटर ओपन कर लेता हूँ। सो दोस्तों एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे एफडी का कैलकुलेटर ओपन कर लिया और एफडी का कैलकुलेटर ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं एक लाख रुपया लिख दिया। दोस्तों आप लोग को एक लाख से दिखाता हूँ, उसके बाद आगे फिर आप लोग को दिखाऊंगा। दोस्तों यहाँ पे मैं एक लाख रुपया लिख दिया। एक लाख रुपया लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं सेवन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट कर दिया, जो कि जनरल पब्लिक को रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। दोस्तों सेवन पॉइंट ट्वेंटी परसेंट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट है एक लाख रुपया और आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा एक लाख दस हज़ार नौ सौ बिरानवे रुपया तेरह पैसा। यानी कि दोस्तों बैंक जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट दे रहा है, यानी कि Axis Bank जो आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट देगा वो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो कि कितना ज़्यादा रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। दोस्तों आप यदि एक लाख रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो फिर दस हज़ार नौ सौ बिरानवे रुपया तेरह पैसा सिर्फ आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। तो दोस्तों एंड ये हो गया आपका जनरल पब्लिक के लिए। और आप यदि सीनियर सिटीजन हो तो आपको कितना मिलेगा। दोस्तों सीनियर सिटीजन का जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो यहाँ पे है सेवन पॉइंट एटी फाइव परसेंट। तो दोस्तों सेवन पॉइंट एटी फाइव परसेंट मैं लिख दिया हूँ। सेवन पॉइंट एटी फाइव परसेंट लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे मैं कैलकुलेटर में क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों कैलकुलेटर में क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं जो कि आपका प्रिंसिपल अमाउंट है एक लाख रुपया, लेकिन दोस्तों आपका मैच्योरिटी अमाउंट हो जाएगा एक लाख बारह हज़ार तीन रुपया पंद्रह पैसा, यानी कि दोस्तों बारह हज़ार तीन रुपया पंद्रह पैसा आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा। सो दोस्तों एंड आई होप आज की इस वीडियो के माध्यम से जो मैं आप लोग को समझाना चाहता था सो आप लोग को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक comment शेयर करना, साथ ही साथ अभी तक जो मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा दोस्तों सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दें दोस्तों। एंड अभी भी यदि आपका माइंड में कुछ भी डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम में पूछ सकते हैं, मैं इंस्टाग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। सो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू वीडियो के साथ, कुछ नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।